करने वाले यूनिट कनुवर्जन यसा एनुटी सीजिय सीजियस्ट यसा उनिट इसमें बहुत सारे बच्चो के नंबर चले जाते हैं ये वडियो आम तक देखने से बच्चो आपका एक भी नंबर इसके बाद कभी नहीं जाएगा ये गारंटी के साथ बता रहा बच्चो त यहां पर मुझे पता है बच्चो कि आप लोगों के जो CET हो, Board हो, कोई भी एक जम में जैसे New syllabus वाले बच्चो भी इस वीडियो को देख सकते हैं और जो CET दे रहे, NET दे रहे, JEE दे रहे, सभी के लिए Unit Conversion बहुत इंपोर्टन्स टॉपिक होता है तो बच्चो इस वीड बहुत ही फेमस है, देखो, यह बहुत जादा फेमस है, बहुत ही जादा करते हैं हम लोग, करते हैं कि नहीं, जैसे कि आप लोगों को मीटर आ गया, तो सेंटी मीटर में Conversion करना पड़ता है, अब ऐसे क्यों तो आपको पता है बच्चो वन मीटर यह बहुत इजी लग रह तो इसको 10-2 लिग सकते हैं, बच्चो मुझे बताओ, हम लोग किसमे से किसमे Convert कर रहे है, SI unit से CGS unit में, अब मुझे बताओ बच्चो, SI बढ़ा है, CGS छोटा unit जैसी unit है, मुझे बताओ, तो इसमें 10-2 प्लस-2 ही आएगा, मीटर से सेंटी मीटर, देखो, कभी भी SI unit बढ CGS unit छोटा, अब बच्चे क्या करते हैं गलती, अगर यही सेंटी मीटर, टू मीटर कनुवर्जन करना है, तो माइनस 2 आएगा बच्चो पावर, बास समझ में आ रहे है, माइनस 2 क्यों किया है, क्योंकि बच्चो में ने छोटे में से बढ़ा कर रहा हो, तो पावर माइनस हाईगा, बास समझ में आ रहे है, मतलब गलती कहा हो जाती, आपको समझ में आ रहा है, कि बच्चो को यही पता नहीं होता है, कि मीटर यह बड़ा यूनिट है, सेंटी मीटर छोटा है, तो टेंडर स्टू माइनस 2 पावर देना है, प्लस 2 देना है, इसमें गरबड करते है शुर गरबड करते बच्चो मुझे पता है, इसलिए एक बात ध्यान में रखना है, कि मीटर यह बड़ा यूनिट होता है, यह सा यूनिट है, सीजियस छोटा यूनिट है, आपको मीटर 2 सेंटी मीटर करना है, तो ओबिसली उसका पावर प्लस आएगा, अगर छोटे में स है, बड़ा करना है, तो माइनस आएगा, माइनस क्यों आएगा, सिंपल से बात है, देखो आप, कन्वर्जन में एक एग्जामपल के तोर पर बताऊंगा, लेकिन इसके बाद में आपको प्रूप नहीं दूंगा, ठीक है, यह प्रूफ है बच्चो, अब देखो यह, होगे 10-2, ठीक है, यह सेंटीमेटर, यह उपर गे तो माइनस 2 होगा, समझ में आ रहा है, बच्चो, मैंने क्या क्या का नवर्जन, तो यह इसका प्रूपता है, लेकिन बच्चे गरबढ करते हैं, और मुझे बहुत सारी रिक्वार्मेंट है, आपको पता होना चाहिए, मुझे बहुत सारी रिक्वार्मेंट आ रही, इसलिए एक वीडियो बना रहा हो, वह सेंटीम, यहां पर 1 kg, कि हम लोग 10-3 ग्राम, क्यों, यह 7 निट बढ़ा है, छोटा है, इसका मतलब अपको तो पता है, 1 kg यह इस इक्वल टू 1000 ग्राम होता है, लेकिन 10-2 के पावर के में लिखना अच्छा रहता है, समझ में आ रही है, कोई डेंशन है मेरे बाई, समझ में आ रहा है, अगर वही ग्राम 2 kg करना है, तो माइनस 3 दे दो यार, क्योंकि हम लोग छोटे में से बढ़ा कर रहे, यह छोटा है, बढ़े के तरब जा रहे, तो माइनस फार आएगा, बाई समझ में आ रही है, kg वेट, kg जब वेट ऐसा आए उस नमर को, जैसी कि for example, मेरे पास यहाँ पर 10 kg वेट है, तो क्या करेगा बच्छो, 10, 9.8 करोगे, तो 98 होगा यह नूटन में, बाई समझ में आ रही है, आपके पास km पर आ रहा, तो 5 by 18 मीटर पर सेकंड करना है, क् वन किलो मिटर, वन किलो मिटर मतलब क्या, किलो मतलब वो, 1000, और आर कितने होते है आपनी इसमें, एक आर में कितने सेकंड होते है, इतने होते है, ठीक है बच्छो, तो यहाँ पर 0000 मर गया, 2 से करो, तो 5 यह 1 यह 8 बाई समझ में आ रही है, बच्छो, कनवर्जन, कोई भी से कर, ऐसे कनवर्जन, यहाँ पर एक्जम्पल के थू बच्छो में बता रहा हो आप लोगों को, तो यह करना बहुत जरूरी, मतलब यह भी हो गया अभी, नेक्स्ट बच्छो आपके लिए, देखो यहाँ पर, मैंने जो 5 नंबर पर, वाट आट्मास्पियर, क्या नाम है इसका 1 ATM रहता है, ATM मशिन नहीं, पैसे निकालने की मशिन नहीं भाई, तब यह बात द्यान में रखना, डारेक्ट 10 देश्टू 5 न्यूटन पर मिटर स्क्वेर से करना है, मल्टिप्लाई ओ नंबर को, जैसे कि यहाँ पर मेरे पास 5 ATM रहा तो, हम लोग 5 इंटू 10 प्रेश्य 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 यह लिखनी की ज़रत नहीं क्योंकि अप्रोग्जमिटली वन की यह बाउट वल्व है, जैसे कि मेरे पास 2 इलक्ट्रान होल्ट है, मुझे करना है जूल में, तो क्या करें कि बच्चे 2, इलक्ट्रान मतलब चार्ज, और चार्ज होता है 1. 1.6 into 10 raise to minus 19, तो इसलिए 1.6 into 10 raise to minus 19 J, तो यह आपका 3.2 into 10 raise to minus 19 J, यह मैंने मेरे example में, यही same to same conversion किया, इसलिए आप लोगों को पास यह content दे रहा हो, बास समझ में आ रही है, उसके बाद में, जब भी electron होल्ट हो गया, then बच्चो, जूल का आर्ज में करना है, तो 10 raise to 7 आर् प्रूप के साथ, ठीक है, अगर वही 1 newton रहा, तो डाइन में करना है, तो 10 raise to 5 डाइन, अगर बच्चो, कभी-कभी हम लोगों को CGS unit arcs, डाइन है, इसको convert करना है, एससा unit में, तो उल्टा करना परता है, तो देखो, यहाँ पे arc को डाइन में करना है, जूल में, तो 10 raise to minus 7 यहाँ पे Joule आएगा, समझें, देखो, बड़े में से छोटा, तो पावर प्लस, छोटे में से बड़ा, माइनस पावर देना है, मतलब, conversion होई होता है, 10 raise to 7, 10 raise to 5, जो भी पावर होता है, पावर चेंज होता, नहीं है, only पावर में, आप दिमाग में एक धान रखना है 11th होता है, लेकिन, SI to CGS, CGS to SI, SI, बड़े में से छोटा है, प्लस, पावर आगा, छोटे में से बड़ा कनवर्जन करें, मतलब, चोटा हुछ यह, छोटा ही चीज है, मुझे जूल में करना है, तो पावर में माइनस देना है, इस में, छोटे में से बड़ा माइनस, बड़ में से छोटा प्लस पावर समझे यही चीज़ बच्चो अभी यहां पर यह जो डाइन है डाइन का यह करना 10 देश्टो माइनस FILE Newton में कर रहा हूँ है बास समझ में आरही है कोई dention नहीं होना चाहरे बच्चो इसमें ठीक है यह एक-एक हर चीज़ को समझ लेना बहुत जरुरी होता है चलो उसके बाद में बच्चो Newton हो गया जूल हो गया मतलब यह हो गया 8 नमर हो गया चलो kilowatt hour ठीक है kilowatt 1 kilowatt hour मतलब पता है न आप लोगो kilowatt hour तो उसको energy में करना है तो ये होती इसकी energy जब भी kwh आपके घर पे मीटर पे जाके देखना kwh unit होता है तो यतनी energy अपने speed किये है ठीक है इसका मतलब 3.6 into 10 days to 6 अगर 1 calorie का अगर आपको जूल में करना है तो 4.186 जूल करना है मतलब जो भी नमबर यहाँ पे 2 होए तो यहाँ पे 2 multiply करना है यहाँ पे 5 है तो इसको 5 multiply करो ओके इसके बाद में बच्चो यही kg force अगर यह रहा तो 9.8 जैसे kg weight और force कि weight एक force ही बच्चो ठीक है तो मैंने W लिखाता, weight लिखाता और यह same meaning है और 1 gram force रहा तो बच्चो इसको 9.8.0 newton करना है बाद समझ में आ रही यह cgs बच्चो यह 7 unit है ओके को इटेंशन अगर बनना है चलो उसके बाद में बच्चो हमारे पास पावर के लिए 1 arc per second पावर का फार्मूला पता है बच्चो work upon time, work upon unit होता है 1 joule, all time का second होता है यह cgs unit में किसमें? cgs में तो बच्चो मैं कर रहा हूं यहाँ पे I think 10 raise to minus 7 आना चाहिए था क्या 1 joule is equal to 10 raise to माइनस आना चाहिए था यहाँ पे उसके बाद में बच्चो जब भी HP जैसे कि आपके पास 2.2 HP दिया है आपको करना है बच्चो इसको वेट में इसको बोलते है और स्पावर मतलब पावर का यूनिट है पावर का यूनिट वेट सबको पता है मतलब HP ये पावर ही बच्चो जैसे कि मोटर ले तो एक इलेक्टर तो HP पूछते है यहाँ पे तो 2.2 उसको मुल्टिप्लाइ करेंगे 746 बाद समझ में आ रही इनका मुल्टिपिकेशन जो हैगा वो इसका आइंसर होगा बच्चो इलेक्ट्रो स्टाटिक यूनिट जो है जब चार्ज रहता तो कुलम में करना पड़ती है जब पोटेंशल डिफरेंस रहा तो होल्ड में करना पड़ता है जब करंट रहा तो MPRF ये बच्चो आप लोगों के लिए इस्तमाल नहीं करते हैं जादा maximum time नहीं करते हैं देखो 9 नमबर पे करते हैं 10 ये 11 भी करते हैं ये 12 ये 13 ये 14 ये 15 नमबर पे नहीं भी किया तो चलेगा ये आपके लिए 16 नमबर में उल्टा जा रहा हूँ ये भी नहीं किया तो चलेगा 17 नमबर पे भी नहीं किया तो दियान में रखना है बच्चो, यहां पे जब भी कोई राइडियन में दी वैल्यू हो, जैसे कि मेरे पास यहां पे 30 राइडियन है, मुझे डिग्री करना है, तो सिंपल 30, 180 पाय करो बच्चो, आपकी वैल्यू मिल जाएगी, बास समझ में आ रही है, आपको डिग्री मे वैल्यू मिलेगी बच्चो, किसमें मिलेगी यह, यह डिग्री में वैल्यू मिलेगी, तो यह आना चाहिए बच्चो, ठीक है, उसके बाद में बच्चो, यहां पे वैल्यू में गिनते होगे, लीटर में, देखो, यहां पे जो वैल्यू में लेटर में गिनते हैं, तो 10 र 10m3 रहा तो 10 देश्ट टू 6 cm3 होता है, क्यों होता है बात समझा देता है बच्चो देखो 1m is equal to 10 देश्ट टू 2 cm है, करक्ट है, इनका क्यूब करना है तो इनका भी क्यूब और इनका भी बी क्यूब तो 1m3 ये पावर की पावर के साथ multiplication 10 देश्ट टू 6 cm3 कभी-कभी area भी होता है बच्चो आसा, देखो 1m2, 10 देश्ट टू 4 cm2 होगा, क्यों? क्योंकि 1m, तो 10 देश्ट टू 2, है न, cm2, अब स्क्वेर करो, इसका भी करो, इसका भी करो, तो 1m3 ये टू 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 जा 4 cm2, बात समझ में आरे बच्चो या cubic centimeter भी होता, cubic centimeter, cubic मतलब 10 देश्ट टू माइनस 3 cm, समझ में आ रहा है, तो cubic centimeter, ठीक है, तो यह आप लोगों को, मेरे खाल से वो गलब था, centimeter की मतलब cubic centimeter, इतना धान में रखो, गलब किया था क्या मैंने, देख ले न, अगर comment में डालना है तो डाल सकते बच्चो, अगर मै आद नहीं आ रहा है, चलो, 1 micrometer, यह होता, micro मतलब माइनस 6, जानवे रखना, और Einstein में बहुत सारी चीज आती, modern physics में हमने electron photon नाम के chapter में, atom molecule nuclear chapter में पड़ा, Einstein मतलब 10 देश्ट टू माइनस 10 meter होता है, और एक फर्मी होता है बच्चो, तो होता है 10 देश्ट टू माइनस 50 meter, फर्मी मतलब, ठीको, इसके बाद में pico faraday, pico faraday नाम सुना, pico मतलब minus 12 faraday, यह electrostatic chapter में capacitor के question जब solve करते हैं, तब करते हैं, pico या नानो faraday, तो 10 देश्ट टू माइनस 9 faraday होती है, ओके, इसके आला हुआ बच्चो, आपके पास और भी कुछ रहे, तो मुझे comment box में ड constant values लिखिए, सबको पता है, G value 9.8 बच्चो, इसको approximately हमेशा 10 लेना है, जो CET वाली बच्चो, जो board वाली उसको 9.8 लिखना पड़ेगा, CET वाली को थोड़ा approximately answer निकाल के हम लोग उसको find कर सकते, universal gravitation constant सबको पता है, 6.67 into 10 raise to minus 11 newton meter square per kg square, यह आपको आउगेंटरस नमर पता per mole, plank constant ही बच्चो, 6.63 into 10 raise to minus 34 joule second, speed of the light, सबको पता है, 3 into 10 raise to 8 meter per second, charge, 1.6 into 10 raise to minus 19 g, mass of electron ही बच्चो, 9.1 into 10 raise to minus 31 kg, mass of the proton, 1.672, बाकी से बे, देखो, proton का और neutron का, यहा पे 4 लगाना है, बास, 1.672 है, और 1.674 है, बाकी पावर से में सब से में, यह stepan constant, 5.67 into 10 raise to minus 8 wave per meter square kelvin raise to 4 ही बच्चो, और यहा पे बास्मान constant, 1.67, 1.38 into 10 raise to minus 23 joule per kelvin, gas constant, universal gas constant 8.31, 5 joule per mole per kelvin, और यह wind displacement constant, इसके अलावा भी और बहुत सरे constant values है, अपसलान नॉट की वल्यू ए 8.85 into 10 raise to minus 12 कुलम square per newton meter square, और यह 1 by 4 पावर अपसलान नॉट की वल्यू अपको पता होना चाहिए बच्चो, 9 into 10 raise to 9, ऐसे value, है ना, 4 पावर इंटो 10 raise to minus 7, यह मू नॉट की वल्यू, ऐसे values है, values अपको थोड़ा detail में यहां पे आना चाहिए, उसके अलावा भच्चो देखो, इसमें और इसमें क्या फरक है, यह अपको minus के पावर है और यह plus वाले है, मतलब यह deci centimeter है, minus 2, milli, micro minus 6, nano minus नहीं, pico minus 12, femto, minus, यह आटो, जेटो और 8, बच्चो यह इधर के जो सिंबॉल ह और यह concentrate दे रहे बच्चो, इसमें फरक यह होता है कि पाइचानना कैसे, बच्चो यह capital letters में होते हैं, तो 10 raise to power उसकी plus होती है, और जब minus में हैं, तब छोटे होते है, small letter, यह small letter है बच्चो यह small letter और यह हमारा capital letter है, समझे, small और capital letter में इतना फरक है बच्चो, मतलब जो similar आ बच्चो यह बच्चो है, तो यह बच्चो है, हमारे थोड़े small letter capital के कारण ही, यहाँ पर बस confusion हो सकता है, ओने के इतने ही chances है, तो यह पेटा है, पेटा, तो यह capital होगा, यह small letter होगा, यह pico, पेटा, ठीक है, तो यह बच्चो आपको deka, hecto, 10 raise to 3, kilo, मेगा, ठीक है, तो य यह मिली है बच्चो यह small होता है, और मेगा, capital होता है, G यहाँ पे 10 raise to 9, यहाँ पे G है क्या, नहीं है, चल T यहाँ पे है, यहाँ पे नहीं है, P यहाँ यहाँ यहाँ, तो यह capital होगा, यह small, small रहा तो 10 raise to minus, और capital रहा तो 10 raise to plus की power होगी, यह बात धान में रखना है इससे और एनर्जी मिला के और ऐसे content को में आपके पास share करते रूंगा तो thanks for watching this video and best look for your all examination